आप बीच में मत टोग ना उनको और सलावन देना आप पीछे सीट पर चल जाओ धन्यवाद अधियक्ष महद आपने मुझे बोलने का मौका दिया मैं जादवपूर लोगसभाज शेत्र से पहली बार चुनकर इस सदन में आई हूँ और मैं धन्यवाद देना चाहते हूँ मेरी लीडर ममता बैनर जी और अभिशेक बैनर जी का और जादवपूर लोगसभाज शेत्र के साड़े वोटरों का जिन्होंने मुझे भाड़ी बहुमत से जिताया और इस सदन में बेच के बीजेपी को एक पैगाम देया के पश्चिम बंगार में माने सदक सदन में इन नेता को इन नेताओं को धन्यवाद नहीं था और ये संदेश सब्सक्राइब लोगसभाज शेत्र के लोगों का जिन्होंने मुझे भाड़ी बहुमत से यहां पर जिता के भेजा और ये पैगाम दिया के पश्चिम बंगाल में नफरत की रनीती और दोके बाजी की राजनीती नहीं चलेगे मुझे पूरा बोलने का मौका दे क्योंकि हाली में हुए नीटी आयो की जो मीटिंग वही थी वहां पर हमारी मानेने मुख्यमंत्री जो देश की एक मात्रे महिला मुख्यमंत्री भी है उनका माइक बीच राह में ओफ्स कर दिया गया था है वह बंगाल के वह बंगाल के अरे अभी तो शूरुआत है यह तो ट्रेलर है पिक्चर बाकी अध्यक्ष मौध है मैं आपसे यह बोलना चाहती हूं कि वह बंगाल के अधिर यहां पर सवाल इचाने आई थी वह बंगाल के लोगों की बात रख रहे यहां पर आई थी लेकिन उनका माइक आफ कर दिया गया आपके माधियम से मैं सदन में उपस्तित वहाँ जो बैठे है माने सदश है कोई भी निती आयो या कोई भी घटना को सब्सक्राइब आपकर दिलेट करेंगे बस एक सुनाव बाकी आप देख लीजेगा सर ओल इंडिया त्रेनबूल कॉंग्रेस इस सदन और इस देश का थर्ड लाजिस्ट ऑपोजिशन पार्टी है और हम आपसे धन्यवाद हम आपको देते कि आपने हमको रेलवे स्वास्त शिक्षा और आज ये पशुपालन जैसे म महत्वपूर्ण विशय पे चर्चा करने का मौका दिया लेकिन त्रेनबूल कॉंग्रेस आगे जाके देश के हर महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करेगा चाहे वो चीन का अनाइतिक रूप से इस देश में प्रवेश हो या वो साथ सो से उपर आंदोलन जीवी किसानों की मौत हो अब आपको हश्चेप नहीं करना चाहता लेकिन जिस अनुदानों की मांगो पर चर्चा अब यार सर नीट के घोटाले से लेके सर नीट के घोटाले से लेके जेस्ट के बोच तक एरपोर्ट की छथ तूट जाने से लेके रेल पत्री से चूट जाने तक ट्रिनमूल कॉंग्रेस के सदस्य हर सांगसर देश के हर गंबीर मुद्दे पर चचा करेंगे बस ये आपको बोलना तो प्रिस्टेट सर महामाटी मानूश इस अमाटी मानूश इस अमारे किसान अपनी मवेशी को अपनी फसल को मा की तरब पूचते हैं जिस खेत में वो हल चलाते हैं वो जमीन को नमन करते हैं इसका जवाब अगर आप देश के किसान से पूचेंगे तो वो आपको यही बात बोलेंगे किसान से शुरू हुई थी सरकार और गाय पे अटक गई और विकास की मौसी दस साल में रास्ते में भतक गई अपने परिवार के लोगों कर खेलाएंगे अपनी गाय भैस भेर बकरी को क्या खिलाएंगे सर ऐसे ही वारदात होते हैं जहां गड़ीवी से जूचता हुआ एक किसान उसको अपनी गाय भेर बकरी को बेचने में मजबूर करते हैं और अंत में जाके वो अपनी खुद की जान ले लेते हैं सर पिछले दस सालों में एक लाख बारा हजार किसानों ने इस देश में आत्मे हत्या की NCRB के एक रिपोर्ट के अनुसार, दस साल में हर दिन इस देश में, एवरेज में 30 किसान हर दिन अपनी जान ले लेते हैं सर इस देश के लोगों का यही है किसा के जिसको जिताया, वो राजा की तरह जाएगा और जिन होने जिताया वो फकीर की तरह सर ये बहुत गौरक्षा की भी बाते करते हैं देश के लोगों को ये पता होना चाहिए that there is a fodder crisis in India and the union minister has himself stated in a written reply in Rajya Sabha that yes, the country is deficit in fodder so it means that cows are dying without food in government-owned goshalas, especially the BJP rule state 74,000 cattle had died at Panjra Pools in Sundarnagar and Banaskatha district of Gujarat in the last three years 200 cows were found dead in Madhya Pradesh's Shivpuri district 173 cows allegedly died in a week in Chhattisgarh and 74,016 cows had died in Hingonia, Gaushala in Jaipur during the previous BJP government in Rajasthan तो सर पहले खाना ही नहीं मिला, fodder crisis फिर मिल भी जाए तो इतना महंगा के किसान खरीदी नहीं पा रहा है, fodder inflation और सर खाना मिल भी जाए तो पशो की बिमारी उसे मुकाबला करने के लिए इस सरकार ने क्या किया The Parliamentary Standing Committee on Agriculture, Animal Husbandary and Food Processing presented its report which stated that 32.7 lakh cattle were infected by the viral lumpy skin disease across several states and a whopping 2.4 lakh cattle died within months ये बोलते है कि गाय हमारी माता है, पर मा की रक्षा करना इन्हें नहीं आता है अध्यक्षमाद है, हम सब जानते हैं कि इस ministry के अंतरगत डेरी भी आता है और भारत इस पूरी दुनिया में दूद के उत्पादन में नबर एक है contributing to almost 24.46% of global milk production but since the government has not been able to bridge the gap between demand and supply it has successfully turned the country from being the largest producer of milk to an importer of milk In the last 10 years, due to the stagnation in milk production the gains of white revolution has been systematically whitewashed the dairy farmers are forced to throw buckets of milk on the highway protesting against meager remuneration for their produce and the price of milk on the other hand has increased by a massive 55% in the past 10 years it was rupees 36 per litre in 2014 and now rupees 56 per litre in 2024 when this government came to power the first thing the milk producing companies regulated by it did was to increase the price of milk by rupees 2 per litre this was the revenge on the people of India for not providing a majority to the BJP आम आदमी के दूद, चाच, लस्टी, डही, पनीर पर 5% की GST क्रीम, कंडेंस्ट मिल्क, मक्खन, घी पर 12% की GST और अमीरों के हीरों पर सिर्फ 10% की GST सरकार उनको रिलीव नहीं देती है जो विदेश में जाके मिल्कशेक और लाती की चुस्किया लगाते है ये सरकार उनको रिलीव नहीं देती जो आम आदमी दो पैकेट डूद खरीदने से पहले दस बार सोचता है सर, बच्पन से हम सुनते आए थे कि संडे हो या मंडे रोस खाओ अंडे इंडिया रांक सेकंड इन एक प्रडक्शन इन वर्ल और अंडे का फंड़ ये है सर के भारत के बच्चों के किसमत में महीने में एक अंड़ नहीं नहीं हता मिद्डे मील के चलते हफते में अगर एकाद अंड़ भी रहा था तो कही धरम के नाम पे तो कही महंगाई के चलते उसे बंद करने की मांग उठ रही है सर मोर दन 50% children under the age of 5 suffer from chronic malnutrition in the country and roughly 17% children are underweight and yet most BJP rule states do not serve eggs in midday meal scheme this is the example of portion call in India सर अंथ पे आते हैं मच्छी पे and not to forget that 2.8 crore fisher folk are employed directly in catching fish in the country and millions are employed in the value chain of selling fish and aquaculture India stands third in the world in the terms of fish production contributing to 8% of global fish production and ranked second in aquaculture production the PM talks about blue revolution but this government has allocated only 0.045% funds out of the total budget for the flagship scheme Pradhan Mantri Matsya Sampadhyojna even after this meager allocation they did not utilize 39% of the funds and in 23-24 they did not utilize 24% of the funds allocated और सर बले ही सरकार को मनिपूर शब से अलर्जी हो but the fact remains that 1.5 years of lack of governance in the state has led to endangering of the fish species in India's largest freshwater body in Manipur the Loktak Lake Sir, the government has to generate employment opportunities investment in areas such as exports, post-harvest processing and import substitution it has to deal with adversities like overfishing, depleting of fish stocks, pollution, disease outbreak, destruction of habitat and climate change Sir, my own parliamentary constituency has assembly constituencies like Baruipur, Shonarpur, Bhangor which are heavily dependent on these sectors for livelihood main crops grown are wheat, rice, vegetable, fruit, oilseed, pulses, cotton and jute and animal husbandry is practiced mostly by women in the self-help groups in the South Chobish Parvona there is a wide range of domestic animals including cattle, poultry, goat particularly the black Bengal goat and the Pekin duck and I take extreme pride in saying that in the last five years of the TMC government the CM Mamata Banerjee has allocated a massive amount of 76,680 crore to agriculture and its allied sectors for their development the government of West Bengal has achieved remarkable success in implementation of state schemes namely Bangla Dairy the state owned company is providing financial incentive at the rate rupees 11.5 per litre of raw milk directly to the bank accounts of primary dairy farmers through milk unions Bangla Dairy procured 3.55 crore kg milk in 2023 for which rupees 109 crore was paid to dairy farmers through direct benefit transfer 47,900 fresh Kisan cards have been issued in the last three years for animal husbandry up to 30th November 2023 rupees 393 crore was sanctioned to marginal animal rearers in the rural areas Bangla Shushubhima scheme a fully state funded scheme for crop insurance total 1.28 crore farmers were enrolled under the scheme during 23 24 70 lakh farmers got claim settlement worth rupees 247 crore 76,049 farmers are getting pension amounting to rupees 1,000 per month under joy bangla scheme so far bangla scheme was introduced in 2014 for ensuring remunerative prices for agricultural produce integrating about 80,000 farmers and procuring about 100 metric tons of perishables daily the annual turnover of this project is now rupees 106 crore 77 new stores have been opened in financial year 23 24 186 Kisan Bajars sub market yards are running successfully providing excellent marketing infrastructure for aggregation and ease of marketing and to be mentioned that west bengal is one of the largest coal storage capacities in the country at more than 87 lakh metric ton with 620 coal storages new investment of rupees 239 crore is upcoming in this sector this year with an employment opportunity for nearly 20 000 people now coming to the demands of pending funds from the government of india to west bengal on animal husbandry and welfare 50 percent of the central share rupees 12.72 crore for financial year 23 24 being the recurring expenditure for mobile veterinary units is spending with the government of india government of west bengal requested for sanctioning an additional 126 mv use for 24 25 however it was regretted citing want of funds the proposed central share of 49.93 crore for financial year 24 25 for assistance to states for control of animal disease has not yet been released by the government of india despite repeated persuasion department of animal husbandry and daring has not released the central share of rupees 10 crore for financial year 24 25 for various ongoing national livestock mission schemes including the project for the establishment of buck semen station in horingata ये तो बस इसी मिनिस्ट्री से बकाया है बंगाल का अभी दूसरी मिनिस्ट्री प्रक्रे तो पता नहीं कहां पर जाके ये खदम होने वाला है मैडम मैं बस ये कहना चाहती हूँ कि इस बीजेपी सरकार ने पिछले दस सालों में इस देश के लिए क्या किया उसे बड़ी तालिका बनेगी कि दस साल में क्या-क्या कर सकते थे पर किया नहीं 2014 में जो किसान मोदी है तो मुमकिन है सोचके और अच्छे दिन के खुआप देखके बीजेपी को वोट दे रहा था अज दस साल बाद वो बोलता है कि मोदी है तो नामुमकिन है शायद अभी वो किसान है भी नहीं तो इसलिए मैं बोलना चाहती हूँ कि समय बड़ा महत्वपून होता है अदक्ष महोदय है और बड़ा बलवान बिंगॉली में हम एक बाद बोलते हैं कि शौमोय गैले साधोन विना इसका मतलब यही है कि अगर समय चला गया तो साधना नहीं होगी अगर भक्त रूट गय तो अराधना नहीं होगी और तीन से 303 से 240 के आकरे बोलते है कि इस बार जो आप चले गए तो दुबारा लौटने की सम्भावना नहीं होगी तो यहीं बोलके मैं अपनी बात करती हूँ, thank you so much.